ऐसे बहुत से लोग है जो अपने शरीर के बारे में नहीं बलकि जन्म और मुरत्यू से मुक्ती के बारे में सोचते हैं मैं पैसे के पीछे नहीं भागता खुशी अपने आप आती है ये कहा है एक ऐसे व्यक्ती ने जो इच्छा मुक्त जीवन का समर्थन करता है एक ऐसा व्यक्ती जिसे अपना बच्पन ठीक से याद भी नहीं एक ऐसा व्यक्ती जिसने जीवन के शुरुवाती चार साल स्टार्च का पानी पीकर निकाले ऐसा व्यक्ती जिसने गरीबी में पैदा होने से लेकर पदमश्री तक का सफ़र तैक किया कहते हैं जब तक शरीर चलता रहे जीवन भी उतना ही हो तो भैतर है और शरीर लगबक 60 साल की उम्र तक ही ठीक से काम करता है उसके बाद तो इंसान दूसरों पर बोज ही होता है इन सभी धानाओं को परे कर दिया उस व्यक्ती ने जो 127 साल का होने के बावजूद भी निरोगी और फुर्तीला है जी हाँ आपने सही सना 127 साल का एक भारतिय यातरी जिसका अबुधावी में फ्लाइट रुखने पर पासपोर्ट चेक किया गया जिसके बाद आश्चर्य का कोई ठिकाना ही नहीं रहा पासपोर्ट पर लिखी उम्र को देखकर वहां के स्टाफ को विश्वास नहीं हुआ और उन्हें लगने लगा कि ये पासपोर्ट तो नकली है आपको क्या लगता है कि उस पासपोर्ट पर आखिर क्या तारीक लिखी होगी आठ अगस्त 1866 में एक बार के लिए तो लगे कि 1866 में जन्मा को इंसान अब तक कैसे जंदा हो सकता है लेकिन ये सच है पहले सच का पूरा मामला जान लेते हैं फ्लाइट पॉलकता से लंदन जा रही थी जरान फ्लाइट आबूधा भी में रुकी थी अचानक एक स्टाफ ने एक व्यक्ति का पासपोर्ट चेक किया और पासपोर्ट पर लिखी डेट ऑफ वर्थ को देखकर अपने खोश कवा बैठा उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि 1896 में जन्मा एक व्यक्ति फ्लाइट में यात्रा कर सकता है और आसानी से चल फिर भी सकता है इसका नाम है योगाचारे स्वामी शिवानन जो अब 127 साल के हो चुके हैं इनका जन्म बांगलादेश में हुआ था लेकिन अभी वो यूपी के वारानसी के दुरगापॉंड स्थित कभी नगर में रहे रहे हैं इस उम्र में उनकी फुर्ती को देखकर सभी लोग हैरान है अब उनकी फुर्ती का राज जान लेते हैं वो इस उम्र के पड़ाओ में भी इतने फिट कैसे हैं इस बारे में वो बताते हैं कि वो रात में 9 बजे सो जाते हैं और सुबह 3 बजे उठ जाते हैं सुबह बगवत गीता का पाट पड़ते हैं रात के भोजन में जो से बना दलिया, आलू का चोखा और उगली सबजिया नियमित रूप से खाते हैं वही वो दिन में कभी भी नहीं सोते हैं स्वामिशिवानंद का कहना है कि जीवन में नियम और सैयम का होना बहुत जरूरी है वो इस सुम्र में एक घंटा टहलते हैं और इसके बाद एक घंटा योग करते हैं उनका मानना है कि अगर हम योग, आहार, विहार, नियम और सैयम को जीवन का अंग बना ले तो जीवन की रहा सरल हो जाएगी बिमारिया कोसु दूर रहेगी वही उन्हें वर्ष 2022 में पदमा श्री से भी सम्मानित किया जा चुका है हमस्कार